तो चलिए अभी तक हम लोगों ने देखा था और मार्ले मिंटो सुधार 1909 तक के एक्ट को हम लोगों ने देख लिया था, ठीक है। आज जो हमारी क्लास की जो पहली एक्ट जो होगी अधिनियम की बात करेंगे तो 1919 का है, ठीक है। इसको मांटेगू चेम्सफोर्ड के नाम से भी जानते हैं। इस अधिनियम को किस अधिनियम के नाम से जानते हैं? तो मांटेगू चेम्सफोर्ड के नाम से भी इसको जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे 20 अगस्त 1917 को ब्रिटिश सरकार ने पहली बार घोषित किया कि उसका उद्देश्य भारत में क्रमिक रूप से उत्तरदायी सरकार की स्थापना करना था, ठीक है। मतलब 20 अगस्त 1917 को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने घोषणा किया तो उसका उद्देश्य जो है उसका लॉन्ग टर्म की पर्पस है भारत में एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, मतलब एक उत्तरदायी सरकार बनाने की है, ठीक है। ये घोषणा कब आती है? 1917 में आती है, ठीक है, 20 अगस्त 1917। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे क्या था, क्रमिक रूप से 1919 में भारत शासन अधिनियम बनाया गया, ठीक है। ये घोषणा होती है 1917 में घोषणा होती है, ठीक है। ये रिपोर्ट बनती कब है? तो 1919 में ये रिपोर्ट बनती है। ये लागू कब से हो जाती है? तो 1921 से ये लागू हो जाती है, ठीक है। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। घोषणा कब हुई? 1917 में। रिपोर्ट बनी कब? 1919 में। रिपोर्ट लागू कब हुई? अधिनियम कब लागू, लागू कब हो गया? मतलब ये अधिनियम था ना, ये उन्नीस सौ उन्नीस वाला अधिनियम था, वो लागू कब हुआ? तो 1919 में, ठीक है। इस अधिनियम को मांटेगू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है, क्योंकि लॉर्ड मांटेगू की बात करेंगे उस समय कौन थे? तो भारत के सचिव थे, जबकि चेम्सफोर्ड की बात करेंगे तो उस समय कौन थे? तो भारत के वायसराय थे, ठीक है। अब देखेंगे इस अधिनियम की विशेषताएं क्या थी। तो केंद्रीय और प्रांतीय विषयों की सूची की पहचान कर एवं उन्हें पृथक कर राज्यों पर केंद्रीय नियंत्रण कम किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीज किया गया, केंद्रीय सूची में कौन सा विषय रहेगा और प्रांतीय सूची में कौन सा विषय रहेगा। अभी आप देखते हैं ना, सातवीं अनुसूची में तीन प्रकार का सूची दिया गया है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो 1919 के अधिनियम में यहाँ पे दो प्रकार की सूची थी, केंद्रीय सूची थी जो कि केंद्र के अधीन कानून बनाने की शक्तियां प्राप्त थी, और प्रांतीय सूची, तो प्रांत कह लीजिए या फिर राज्य कह लीजिए, ठीक है। और उन्हें पृथक करके राज्यों पे केंद्रीय नियंत्रण को क्या किया गया, कम कर दिया गया, ठीक है। केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों को अपनी सूचियों के विषयों पर विधान बनाने का अधिकार दिया गया। जो केंद्रीय जो सूची जो था उस पे वहां का जो केंद्रीय विधान परिषद था वो कानून बना सकता था, जो और प्रांतीय विधान परिषदों को अपनी अपनी सूची पे कानून बनाने का मुख्य रूप से ध्यान में रखेंगे पावर दे दिया गया। मतलब राज्य के ऊपर केंद्र का वर्चस्व को थोड़ा कम कर दिया गया। जो विषय राज्य को दिए गए थे उस पर राज्य ही मतलब क्या कर सकती थी, तो कानून बना सकती थी। इसको भी आपको ध्यान में रखना है। लेकिन सरकार का ढांचा अभी भी कैसा रहेगा, तो अभी भी केंद्रीय और एकात्मक ही रहेगा, ठीक है। अभी भी हमारे सरकार का ढांचा कैसा है, तो एक तरह से देखेंगे तो हमारे यहाँ एकात्मक ही माना जाता है, ठीक है। पावर केंद्र के पास अधिक है, ठीक है। हालांकि हम लोग अर्ध संघीय कहते हैं, न तो पूरी तरीके से एकात्मक है न तो पूरी तरीके से, ठीक है, संघात्मक है, अर्ध संघीय कहा जाता है। केसी वेयर ने भारतीय व्यवस्था को, सरकार के ढांचा को अर्ध संघीय कह के पुकारा था, ठीक है।
इसने प्रांतीय विषयों को पुनः दो भागों में विभक्त कर दिया, ठीक है। यहाँ पे केंद्रीय विषय, जैसे दो विषय बने थे ना, एक विषय जो थे से केंद्रीय, जिसपे केंद्र कानून बना सकती थी, हाँ, एक विषय जो रखा था इसको बोलते थे प्रांतीय, ठीक है। अब यहाँ पे प्रांतीय विषय को भी क्या किया गया, दो सूची में विभाजित कर दिया गया। प्रांतीय विषय को दो सूची में क्या किया गया, विभाजित किया गया, ठीक है। एक को रखा गया हस्तांतरित और दूसरा को रखा गया आरक्षित, ठीक है। कौन कौन से था, तो हस्तांतरित और दूसरा की बात करेंगे आरक्षित था। हस्तांतरित विषयों पर गवर्नर का शासन होता था, जो हस्तांतरित विषय जो थे उन पर गवर्नर का शासन होता था, और इस कार्य में उन इस कार्य के लिए वह उन मंत्रियों की सहायता लेता था जो विधान परिषद के प्रति क्या थे, उत्तरदायी होते थे, ठीक है। तो प्रांतीय विषय को दो सूची में बांटेंगे, एक था हस्तांत हस्तांतरित था और दूसरा की बात करेंगे क्या था, आरक्षित विषय था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। हस्तांतरित विषय की बात करेंगे, इस पे किसका शासन होता था, गवर्नर का शासन होता था जो प्रांत का था, और इस कार्य में वो सहायता किसका लेता था, तो उन मंत्रियों का सहायता लेता था जो इस जो विधान परिषद के प्रति क्या होता था, उत्तरदायी होता था, ठीक है। और दूसरी ओर जो आरक्षित विषय जो था, आरक्षित विषय पर गवर्नर कार्यपालिका परिषद की सहायता से शासन करता था, जो विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी नहीं थी। तो कार्यपालिका परिषद जो थी विधान प्रति विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी नहीं थी, तो ये आरक्षित विषय के लिए था। और हस्तांतरित विषय के लिए बात करेंगे तो ये इस पे मतलब जो सहायता जो लेता था गवर्नर, किसका सहायता लेता था, उन मंत्रियों का सहायता लेता था जो कि मतलब विधान परिषद के प्रति क्या थे, तो उत्तरदायी थे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखोगे इन सूची में, ये उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में दो सूची बनाया गया था, एक केंद्रीय था, दूसरा की बात करेंगे प्रांतीय था। अब प्रांतीयों को दो सूची में विभाजित कर दिया गया था, एक हस्तांतरित था, एक आरक्षित था। तो हस्तांतरित विषय पे कानून बनाने के लिए गवर्नर किसका सहायता लेता था, मंत्रियों का सहायता लेता था जो कि विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी थे। और जो आरक्षित विषय पे गवर्नर इस पे, ठीक है, कार्यपालिका की मदद से मतलब शासन करता था, और कार्यपालिका जो था विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी नहीं था। इसी प्रकार आप देखोगे तो उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में क्या था, तो उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत हो गई, ठीक है, समझिएगा जरा। अब यहाँ पे मैं इतनी सारी शब्द जो आपको इसलिए बताया, तो उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में प्रांतों में किसकी शुरुआत होती है, तो डायरकी की शुरुआत होती है या फिर द्वैत शासन की शुरुआत प्रांतों में होती है, ठीक है, समझ गए कैसे, क्योंकि प्रांतों में दो सूची बना दिया गया, कौन कौन सूची बना दिया गया, तो एक हस्त, हस्तांतरित विषय और दूसरा आरक्षित विषय। तो उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में प्रांतों में किसका शुरुआत हुआ, तो द्वैत शासन का शुरुआत होता है प्रांतों में, ठीक है। द्वैत शासन शब्द डायरकी से उत्पन्न हुआ है, ठीक है, क्या चीज से, डायरकी से उत्पन्न हुआ। ये किताब था, एक डायरकी नामक किताब लिखी गई थी, लिख दे रहा हूं, पूछ देता है कभी कभी। डायरकी का मतलब होता है द्वैत शासन, ठीक है। ये किताब लिखी गई थी, किताब लिखा था लियोनस कार्टियस ने, किताब लिखा था। किसने लिखा था? लियोनस कार्टियस ने पुस्तक लिखा था डार्की नामक, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? द्वैत शासन होता है, ठीक है। तो 1919 के अधिनियम में किसमें द्वैत शासन की शुरुआत हुई? तो प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत 1919 के अधिनियम में होती है और 1935 के अधिनियम में प्रांतों में द्वैत शासन को समाप्त कर दिया जाता है, ठीक है। तो दो चीज आपको ध्यान में रखना है, 1919 के अधिनियम में प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत होती है और 1935 के अधिनियम में प्रांतों में द्वैत शासन को समाप्त कर दिया जाता है, ठीक है। और एक चीज और भी आपको ध्यान में रखना है, सिर्फ 1935 में केंद्र में द्वैत शासन की शुरुआत होती है, समझे? भूलेंगे तो नहीं। अगर पूछा जाएगा प्रांतों में द्वैत शासन की डायरकी की शुरुआत कब हुई तो क्या बताएंगे? बोलिए सभी लोग।
उन्नीस सौ उन्नीस।
19 में, और केंद्र में
उन्नीस सौ पैंतीस।
1935 में। अब प्रांतों में द्वैत शासन समाप्त कब हो गई?
उन्नीस सौ पैंतीस।
1935 में। जब केंद्र में शुरुआत होती है तो प्रांतों में समाप्त हो जाती है, ठीक है, आप इसे ध्यान में रखेंगे। तीसरा क्या था इसमें? इस अधिनियम ने पहली बार देश में द्विसदनीय व्यवस्था और प्रत्यक्ष निर्वाचन की व्यवस्था भी प्रारंभ की, ठीक है। प्रत्यक्ष निर्वाचन व्यवस्था भी 1919 के अधिनियम में प्रारंभ हुई थी, यह भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। देश में पहली बार द्विसदनीय व्यवस्था और प्रत्यक्ष निर्वाचन, ठीक है। अभी आप तो वोट देने जाते हो, आप में से बहुत लोगों ने वोट दिया होगा, या फिर अभी बिहार में भी चुनाव होने वाली है, तो आप जाके अपने वोट के अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, तो कौन सा इलेक्शन है? प्रत्यक्ष इलेक्शन है, ठीक है, प्रत्यक्ष चुनाव, आप अपने रिप्रेजेंटेटिव को डायरेक्ट चुन पा रहे हो, ठीक है। लेकिन वही जब राष्ट्रपति का चुनाव होता है तो आप तो राष्ट्रपति के वोट नहीं ना देते हो, आप जिस रिप्रेजेंटेटिव को चुना, एमएलए को चुना, फिर एमपी को चुना, वो राष्ट्रपति को चुनते हैं। तो राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष तरीके से हुई, उनको इनडायरेक्ट कहेंगे, और आपने एमएलए या फिर एमपी को चुना, वो मतलब प्रत्यक्ष तरीके से चुने गए, ठीक है। तो उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में ही, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है तो प्रत्यक्ष निर्वाचन व्यवस्था भी प्रारंभ होती है, साथ में द्विसदनीय शासन व्यवस्था भी प्रारंभ होती है। भारतीय विधान परिषद के स्थान पर द्विसदनीय व्यवस्था यानी राज्यसभा और लोकसभा का गठन किया गया, ठीक है। तो इसी समय पे, ठीक है, भारतीय विधान परिषद के स्थान पे क्या चीज का गठन किया गया? राज्यसभा लोकसभा को गठन किया गया, जो अभी भी है, ठीक है, अभी भी है। राज्यसभा को अपर हाउस कहते हैं, उच्च सदन, लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं, फिर लोअर हाउस कहते हैं, इसको भी आपको ध्यान में रखना। दोनों सदन के बहुसंख्यक सदस्यों को प्रत्यक्ष निर्वाचन के माध्यम से निर्वाचित किया जाता था। तो अभी भी आप देखोगे राज्यसभा को सदस्यों को तो आप डायरेक्ट नहीं चुन सकते हो, ठीक है। राज्यसभा के सदस्य जो होते हैं, अभी के समय में हमारे यहाँ जो व्यवस्था अपनाई गई है, संसदात्मक शासन व्यवस्था है, तो राज्यसभा का सदस्य जो होता है अभी अप्रत्यक्ष तरीके से चुना जाता है, ठीक है। और लोकसभा का सदस्य जो होता है अभी प्रत्यक्ष तरीके से चुना जाता है, जिसका वोट होता है। अभी हाल फिलहाल में आप देखा ना, जब मोदी जी प्राइम मिनिस्टर बने तो इसमें आप लोगों ने भी वोट डाला होगा, तो ये प्रत्यक्ष तरी प्रत्यक्ष तौर पे चुना जाता है। लेकिन उस समय उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में राज्यसभा लोकसभा में दोनों के सदस्यों को प्रत्यक्ष ढंग से ही चुना जाता था, ठीक है।
इसके अनुसार वायसराय की कार्यकारी परिषद के छह सदस्यों में से कमांडर इन चीफ को छोड़कर तीन सदस्यों को भारतीय होना आवश्यक था। तो यहाँ पे थोड़ा उत्तरदायी सरकार बनाने की बात कही गई थी, तो ज़ाहिर सी बात भारतीयों के, भारतीयों को बिना शामिल किए है उत्तरदायी सरकार तो बन नहीं सकती ना। तो वायसराय की कार्यकारी परिषद के छह सदस्य होता था ना, उसमें से तीन भारतीय होते थे, लेकिन उसमें कमांडर इन चीफ नहीं हो सकता था। कमांडर इन चीफ कभी भी भारतीय नहीं हो सकता था, ध्यान में रखेंगे। अभी देखेंगे यहाँ पे आपने देखा उन्नीस सौ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉपी निकाल के मार्क कर लीजिए, ठीक है। जब भी पढ़िएगा तो एक पढ़ने वाला इन्वायरमेंटल में बैठ के ही पढ़िएगा, ठीक है। और कोशिश कीजिएगा जब पढ़ रहा है तो थोड़ा सा कॉपी किताब निकाल ले, ठीक है। जब स्पेक्ट्रम पढ़ा रहा हूँ या फिर लक्ष्मीकांत पढ़ा रहा हूँ तो ठीक है। और मैं जैसे पढ़ा रहा हूँ इतना समझा के, आप यूट्यूब या फिर कहीं पे भी ढूंढोगे वो सबको ध्यान में रखते हुए क्लास बनती है, यूट्यूब या फिर मतलब आ, किसी भी साइट पे जो क्लासेस बनती है। यहाँ पे हम केवल आपको ध्यान में रख के पढ़ा रहे हैं, तो हम समझ रहे हैं आपको कुछ नहीं आ रहा उस अनुसार से, तो इसलिए इन चीजों को अच्छे से समझ लीजिए और कोशिश कीजिए एक बार पढ़ने के बाद फिर दोबारा पढ़ने की आवश्यकता ना हो। तो हमने क्या बताया, उन्नीस सौ नौ के एक्ट में सांप्रदायिकता की नींव रखी गई थी। इसमें क्या होता था, लोग सांप्रदायिक आधार पर मतदान करते थे। मान लीजिए कोई मुस्लिम कैंडिडेट अगर वोट में खड़ा हो रहा है तो उसको वोटिंग करने वाले लोग भी मतलब मुस्लिम होंगे। समाज को बांटने वाली प्रक्रिया की शुरुआत उन्नीस सौ नौ के एक्ट में की गई थी, लेकिन ये सांप्रदायिकता के आधार पे, ठीक है, उन्नीस सौ नौ में तो शुरुआत हुई थी जिसको मार्ले मिंटो सुधार कहते हैं, और उन्नीस सौ उन्नीस में इसको और भी बढ़ा दिया गया। अब बोलोगे सर कैसे, तो उन्नीस सौ नौ में सांप्रदायिक आधार पर वोटों का अधिकार किसको दिया गया था, केवल मुसलमानों को दिया गया था, लेकिन उन्नीस सौ उन्नीस में बढ़ाकर सिख को दिया गया, भारतीय ईसाई को दिया गया, एंग्लो इंडियन को दिया गया और यूरोपियों के लिए भी पृथक निर्वाचन सिद्धांत को विस्तारित किया गया, ठीक है। मतलब उन्नीस सौ उन्नीस में, ठीक है, सांप्रदायिक आधार पर, ठीक है, निर्वाचन के सिद्धांत को और अधिक विस्तारित किया गया, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ नौ के एक्ट में थी, ठीक है। और उन्नीस सौ उन्नीस में किसको किसको दे दिया गया, सिख को दिया गया, भारतीय ईसाई को दिया गया, अंगल भारतीय एंग्लो इंडियन को दिया गया, यूरोपियंस को दिया गया, ठीक है। इसको आपको ध्यान में रखना है, समझ गए, क्लियर। और उन्नीस सौ उन्नीस सौ नौ के एक में केवल किसको दिया गया था, केवल किसे मिला था, केवल
मुसलमानों को।
मुस्लिम को।
मुसलमानों को, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो कि उन्नीस सौ नौ के एक में सांप्रदायिक सांप्रदायिकता का विकास होता है, फिर उन्नीस सौ उन्नीस के एक में होता है, और फिर उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में भी किया जाता है। कंटिन्यूअस मतलब इसको बढ़ाया ही जाता है, ठीक है। आगे चल के महिलाओं को दे देंगे, मजदूरों को दे देंगे, तो कंटिन्यूअस मतलब क्या हो रहा है, ये मतलब बढ़ रहा है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। इस कानून ने संपत्ति कर या शिक्षा के आधार पर सीमित संख्या में लोगों को मताधिकार प्रदान किया, ठीक है। ग्यारह बारह परसेंट लोगों को मात्र वोट देने का अधिकार था। इसके लिए अभी कौन वोट दे सकता है, अभी हम दे सकते हैं, आप दे सकते हैं, कोई आदमी पीएचडी वो भी दे सकता है, कोई दिहाड़ी करने वाला मजदूर है वो भी दे सकता है, जो महिला है वो भी दे सकता है, कोई भी दे सकता है। पढ़ने लिखने संपत्ति का कोई कॉन्सेप्ट है क्या, तो इतना पढ़ाई होगा तभी वोट देना पड़ेगा, फिर आपके पास इतना संपत्ति होना चाहिए तभी वोट दोगे, नहीं है ना। लेकिन उस समय जब उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में जब यहाँ पे पहली बार जब प्रत्यक्ष निर्वाचन का जब प्रावधान जब किया गया, लेकिन इस समय वोटिंग देने का अधिकार किसके पास था, संपत्ति के अधिकार पे जो लोग टैक्स देते थे, जिस जो अधिक पढ़े लिखे लोग थे, इन अधिकार संपत्ति कर या शिक्षा के आधार पे वोट देने का अधिकार दिया गया। मतलब ये पूरी तरीके सापेक्ष तरीका नहीं था, ऐसा नहीं कि वोट देने का अधिकार दे दिए तो भारत का प्रत्येक नागरिक डेट टाइम वोट दे सकता था, नहीं, संपत्ति कर और शिक्षा के आधार पर लोगों को मताधिकार का अधिकार दिया गया था, ठीक है। इस कानून ने लंदन में भारत के उच्चायुक्त के कार्यालय का सृजन किया गया। अब तक भारत सचिव द्वारा किए जा रहे कुछ कार्यों को उच्चायुक्त को हस्तांतरित कर दिया गया। हाई कमीशन, उच्चायुक्त का मतलब क्या होता है? हाई कमीशन होता है, ठीक है। तो एक हाई कमीशन का नया एक मतलब कार्यालय बनाया गया और जो भारत सचिव जो कार्य जो देख रहे थे तो कुछ कार्यों को मतलब हाई कमीशन को उच्चायुक्त को मतलब क्या कर दिया गया, ट्रांसफर कर दिया गया। तो ऐसे प्रश्न बन सकते हैं, बताओ किस अधिनियम में भारत में एक उच्चायुक्त कार्यालय का सृजन किया गया, तो क्या बताएंगे? तो उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में किया गया, यह भी आपको ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट। इसने एक लोकसभा आयोग का गठन किया, ठीक है। आप बोलोगे सर लोकसभा आयोग का गठन तो उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ था, नहीं, देखिए इसी एक में लोकसभा आयोग का गठन करने का प्रावधान था। हालांकि सिविल सेवकों के भर्ती के लिए केंद्रीय लोकसभा आयोग का गठन ली कमीशन की अनुशंसा पर उन्नीस सौ छब्बीस में किया गया। बोलो सर कौन सा कमीशन है लोकसभा से संबंधित? तो ली कमीशन ध्यान में रखिए। कौन सी कमीशन, क्या बताएंगे? ली कमीशन, ठीक है। और जहां पे लगे नोट करने की बात है तो वहां पे आप लोग नोट भी करते रहना, ठीक है। अगर पूछा जाएगा किस एक्ट में लोकसभा आयोग का गठन करने का प्रावधान किया गया था, तो उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में किया गया था। और इसके लिए जो कमीशन बनाई गई थी ली कमीशन थी, लेकिन एक सिविल सेवकों के भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन कब किया गया था, तो उन्नीस सौ छब्बीस में किया गया था, ठीक है। इसने पहली बार इसने पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया और राज्य विधानसभाओं को अपना बजट स्वयं बनाने के लिए अधिकृत किया, ठीक है। तो पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया, ठीक है। राज्य विधान विधानसभाओं को अपना बजट स्वयं बनाने के लिए अधिकृत किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे केंद्रीय बजट को राज्य के बजट से अलग कर दिया गया और जो राज्य की जो सरकार है वो अपना बजट खुद तैयार कर सकती थी। अभी देखते हो ना, बिहार का भी अपना बजट होता है, सेंट्रल का भी अपना बजट होता है। तो इसकी शुरुआत उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में ही थी। वहां पर राज्यों को बोला गया भाई साहब आप अपना बजट देख लो, हम अपना बजट देखते हैं। सभी जो राज्य जो थे, जो प्रांत जो थे, वो अपना अपना बजट खुद तैयार कर सकते थे, ठीक है। इसके अंतर्गत एक वैधानिक आयोग का गठन किया गया जिसका कार्य दस वर्ष बाद जांच करने के लिए अपनी रिपोर्ट तैयार करना था, ठीक है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, साइमन कमीशन बोलते हैं, ठीक है। उन्नीस सौ उन्नीस का जो एक जो था ना, इसको जांच करने के लिए एक कमीशन बनाया गया जॉन साइमन के नेतृत्व में। अब बोला गया दस वर्षों के बाद इस एक्ट को, इस अधिनियम को जांच कर देखा जाएगा कि अधिनियम जो पारित हुआ है ये भारत में किस प्रकार के शासन व्यवस्था चलाने के पक्ष में है, बढ़िया है कि नहीं, या फिर इसमें किसी तब्दीली की आवश्यकता है। तो अगर बाजाबते से अगर देखा जाए तो उन्नीस सौ उन्नीस में दस अगर जो लोग तो उन्नीस सौ उनतीस में जांच पड़ताल होनी चाहिए, लेकिन वहां पे क्या था ना, सरकार बदलने वाली थी, इसलिए कमीशन का गठन उन्नीस सौ सत्ताईस में ही कर दिया जाता है, ठीक है।
1927 में कमीशन का गठन किया गया। इसका नेतृत्व निर्धारित समय से दो वर्ष पहले ही इसका नेतृत्व करने का अधिकार दिया गया जॉन साइमन को, ठीक है। इसका अध्यक्ष था, इसमें सारे के सारे सदस्य जो थे कौन थे, ब्रिटिशर्स थे, व्हाइट पीपल थे, इसलिए इसको इसीलिए इसको व्हाइट मैन कमीशन के तौर पे भी जानते हैं, ठीक है। तो 1927 में तो बना था, लेकिन भारत ये पहुंचता है, भारत ये पहुंचा 1928 में, ये भारत पहुंचा, ठीक है। कब पहुंचा भारत ये? भारत ये 1928 में पहुंचा, ठीक है। और उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ अट्ठाईस में जब ये भारत पहुंचा तो इसमें एक भी भारतीय सदस्य न होने के कारण इसका जमकर मतलब क्या हुआ, विरोध होता है। तो कभी अगर एग्जाम में अगर आपसे पूछा जाए तो बताओ कि व्हाइट मैन कमीशन या फिर साइमन आयोग क्यों बना था, तो उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट को जांच करने के लिए ही बना था, ठीक है। और कब बन गया था, तो 1927 में बना था, नवंबर 1927 में ये बना। और नए संविधान में भारत की स्थिति का पता लगाने के लिए सर जॉन साइमन के नेतृत्व में सात सदस्यीय वैधानिक आयोग के गठन की घोषणा की गई। कितने सदस्य थे इसमें? तो सात थे। कितने थे? सात थे। हाँ, <clears throat> इसमें और क्या क्या चीज था, तो सारे के सारे सदस्य की बात करेंगे विदेशी थे, ब्रिटिश थे, इसलिए मतलब क्या किया गया, इसका बहिष्कार किया गया। इसने अपनी रिपोर्ट कब दी थी? सरकार को अपनी रिपोर्ट जो थी 1930 में अपनी रिपोर्ट दी थी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है भाई साहब, उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को जांच करने के लिए एक साइमन आयोग बना, एक वैधानिक आयोग बना जिसका नाम था साइमन आयोग, क्योंकि इसका अध्यक्ष जो था जॉन साइमन था, तो उसी के नाम पे बन गया, ठीक है। बनना चाहिए उन्नीस सौ उनतीस में, लेकिन दो वर्ष पहले 1927 में गठन किया गया, ठीक है। भारत कब आया? तो 1928 में भारत आया। एक सात में से एक भी भारतीय सदस्य नहीं था, इसलिए इसका विरोध हुआ, लेकिन विरोध के बावजूद भी सरकार को अपनी रिपोर्ट दे दी, 1930 में अपनी रिपोर्ट सौंप दी, ठीक है। अब बाद में सरकार इस रिपोर्ट को जांच करने के लिए जो साइमन ने जो रिपोर्ट दी है वो सही है कि नहीं, इसके लिए राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बुलाई जाती है, ठीक है। डीपली थोड़ा बता रहा हूं, समझिएगा। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो होता है, ये साइमन कमीशन का जो रिपोर्ट जो दिया था उसी के जांच के लिए 1930 में क्या बुलाया जाता है, तो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1930 में, 1931 में एंड 1932 में, ठीक है। तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होता है जो कि साइमन कमीशन का जो रिपोर्ट जो था उस पर जांच करने के लिए, उस पर बहस करने के लिए, ठीक है। और ये साइमन कमीशन के रिपोर्ट पे जो ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बुलाया गया, तीन तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, और तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का जो सारांश जो निकला उसी के आधार बना के 1935 का अधिनियम को पेश किया जाता है। क्लियर? तो मैंने देखा, मैंने कहां से जोड़ा सारे कॉन्सेप्ट को, मैंने सब सारे कॉन्सेप्ट को 1919 से जोड़ दिया, ठीक है। सबसे पहले 1919 में साइमन अधिनियम आया 1919 का। अब बोला गया सर भाई साहब 10 साल के बाद एक वैधानिक आयोग इसकी जांच करेगी, उसी के आधार पे ना पहले ही, ठीक है, पहले 1927 में साइमन कमीशन का गठन हो गया, हालांकि साइमन कमीशन भारत 1928 में आती है, इसने अपनी रिपोर्ट दे दी, 1930 में अपनी रिपोर्ट दे दी। सरकार ने इसकी रिपोर्ट की जांच करने के लिए तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बुलाया, जो कि सबसे पहला 1930 में जिसमें कांग्रेस ने बहिष्कार किया, 1931 में दूसरा हुआ गोलमेज सम्मेलन जिसको राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस कहते हैं, जिसमें कांग्रेस ने गांधी जी को अपना प्रतिनिधि बनाकर भेजा, और तीसरा वाला जो हुआ 1932 में हुआ, ठीक है। और तीनों के आधार बना के अंतिम में क्या, अंतिम वाला एक जो था 1935 का भारत शासन अधिनियम को क्या किया गया, प्रस्तुत किया गया, ठीक है। तो सारे आपस में क्या है, कनेक्टेड है, ठीक है। हाँ, आप देखेंगे इसने तो 1930 में अपनी रिपोर्ट पेश की तथा द्वैत शासन प्रणाली, राज्यों में सरकारों का विस्तार, ठीक है, ब्रिटिश भारत में संघ की स्थापना एवं सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था को जारी रखने आदि की सिफारिश की। लेकिन यहाँ से प्रश्न नहीं पूछता है साइमन कमीशन अपने रिपोर्ट में द्वैत शासन का विरोध किया था या फिर उसको बोला था इसको कंटिन्यू करके रखो, ठीक है। तो यह प्रश्न पूछा जाता है, तो द्वैत शासन के बारे में इसको बोला था कंटिन्यू करके रखो। जैसे उन्नीस सौ उन्नीस के एक में मैंने क्या बताया था, केंद्रीय केंद्रीय सब्जेक्ट, सेंट्रल सब्जेक्ट और स्टेट सब्जेक्ट को अलग अलग किया गया था। जो प्रांतीय विषय जो था उसको दो दो भागों में विभक्त कर दिया गया था, एक हस्तांतरित था, एक आरक्षित था, ठीक है। तो कहते हैं उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में प्रांत में द्वैत शासन की शुरुआत होती है, और इसी के आधार पर जब साइमन कमीशन को जब उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को जांच करने के लिए बनाया गया, तो जब 1930 में उसने अपनी रिपोर्ट दी तो उसमें द्वैत शासन को उसने कंटिन्यू करने की बात कही थी, ठीक है। हालांकि इसी जो साइमन ने जो रिपोर्ट दी उस रिपोर्ट पे तीन गोलमेज सम्मेलन होता है, तीस में, इकतीस में, बत्तीस में। तीनों गोलमेज सम्मेलन का जब 1935 में जब अधिनियम के तौर पे जब उसी के निष्कर्ष को प्रस्तुत किया जाता है तो उसमें प्रांतों में द्वैत शासन को हटा दिया था। आपको ध्यान में रखना है उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में प्रांतों में द्वैत शासन आई थी, 1935 के एक्ट में केंद्र में द्वैत शासन लगी और प्रांतों से हट गई, ठीक है। और क्या कहा था, ब्रिटिश भारत के संघ की स्थापना एवं सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था को जारी रखने आदि की सिफारिश की थी। मैंने क्या बताया, उन्नीस सौ नौ के एक्ट में सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था को शुरुआत की गई थी, उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में बढ़ावा किया गया और 1935 के अधिनियम में भी इसको बढ़ाया ही गया था, ठीक है। तो ये साइमन ने भी बोला था कि सांप्रदायिक व्यवस्था जो है, निर्वाचन व्यवस्था जो है, इसको मतलब कंटिन्यू रखा जाए, ठीक है। और आयोग के प्रस्तावों पर विचार करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने ब्रिटिश भारत और भारतीय रियासतों के प्रतिनिधियों के साथ तीन गोलमेज सम्मेलन किया। जो बात मैंने बताया आपको, तो तीनों गोलमेज सम्मेलन का जो आधार निकलता है उसी पे आगे चल के 1935 का भारत शासन अधिनियम आता है, जो कि अगर अधिनियम के तौर पे देखें तो आखिरी थी, इसके बाद कुछ आता नहीं है। उसके बाद भारत का विभाजन हो जाता है, आगे चल के माउंटबेटन क्रिप्स आएगा, तो वो सब विभाजन के तौर पे ही हम लोग पढ़ेंगे। कैबिनेट क्रिप्स और लॉर्ड माउंटबेटन प्लान जो था वो सब एक तरह से विभाजन के तौर पे ही देखा जाता है।
इस सम्मेलन में हुई चर्चा पर संवैधानिक सुधारों पर एक श्वेत पत्र तैयार किया गया, ठीक है, श्वेत पत्र, जिसे विचार के लिए ब्रिटिश संसद की संयुक्त प्रवर समिति के समक्ष रखा गया। इस समिति के सिफारिशों पे कुछ संशोधन के साथ भारत परिषद अधिनियम 1935 शामिल किया गया, ठीक है। मतलब साइमन ने जो रिपोर्ट दिया और तीन गोल में सम्मेलन हुए, उन सबका जो सारांश जो आपको देखने को मिलता है तो 1935 का भारत शासन अधिनियम के तौर पे आपको देखने को मिलता है, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आप चलेंगे इसी के बीच में, जैसे तीनों गोल में सम्मेलन होता है और आखिरी गोल में सम्मेलन 1932 में, तो वहां पे सांप्रदायिक अवार्ड, ठीक है, जिसको कम्युनल अवार्ड के तौर पे भी जानते हैं, इससे जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर जुड़े हुए हैं रैमजे मैकडोनाल्ड का नाम जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो इनको कम्युनल अवार्ड के तौर पे जाना जाता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे रैमजे मैकडोनाल्ड। और एक चीज और भी ध्यान में रखना है, हाँ, तीनों गोल में सम्मेलन में रैमजे मैकडोनाल्ड ही मतलब क्या थे, प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। अगस्त 1932 में, अरे पेन किधर गया भाई, अगस्त 1932 में अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधि पर, अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व पर एक योजना की घोषणा की गई। इसे कम्युनल अवार्ड या फिर सांप्रदायिक अवार्ड के नाम से जाना जाता है। देखिएगा इसमें क्या था। अभी तक आप देख रहे थे 1909 के एक्ट में या फिर 1919 के एक्ट में ब्रिटिश गवर्नमेंट सबसे पहले मुसलमानों के दी, किस एक्ट में दी थी, 1909 के एक्ट में दी थी, फिर सिख को, फिर ईसाई को, फिर यूरोपियन को या आंग्ल भारतीय, इस सबको किसमें मिला था, इस सबको, इस सबको किसमें मिला था,
उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में।
1919 के एक्ट में इन सबको मिला था, मिला था ना। तो इन सब के लिए अलग अलग निर्वाचन व्यवस्था का तो विस्तार किया गया, आगे चल के इसको दलितों के लिए भी विस्तारित कर दिया गया। तो दलित किसका हिस्सा है, हिंदू का हिस्सा है। चलो ये मुस्लिम अलग धर्म है, सिख अलग धर्म है, ईसाई अलग धर्म है, यूरोपियंस अलग मान लीजिए, आंग्ल भारतीय, एंग्लो इंडियन अलग मान, लेकिन दलित को अगर आप काटोगे तो किससे काटोगे, अब हिंदू धर्म से ही काटोगे ना। अरे दलित तो हिंदू का हिस्सा ही है ना। तो दलितों के लिए जब अलग निर्वाचन व्यवस्था जब किया गया, तो दलितों के लिए भी अलग निर्वाचन व्यवस्था रहेगा। तो गांधी जी को लगा से भाई साहब ये बहुत दिक्कत हो सकती है, हिंदू का एक बड़ा सा समूह जो होता है अलग हो जाएगा तो बहुत अधिक दिक्कत हो जाए। तो गांधी जी बहुत ही ज्यादा व्यथित हो गए। और गांधी जी डेट टाइम जेल में थे। कौन से जेल थे? तो पुणे के यरवदा जेल में थे। अब बोलोगे सर गांधी जी जेल में क्यों थे? तो गांधी जी आपको पता होना चाहिए सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट करने के लिए गए हुए थे लंदन, और गांधी जी को ठग लिया था। किसने ठग लिया था? इरविन ने ठग लिया था। इरविन ने गांधी जी को सब कुछ समझा बुझा कर भेज दिया से ठीक है आप जाइए। उस समय देश में चल रहा था सविनय अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चल रहा था, सब कुछ बंद उंद करवा के गांधी जी को भेज तो दिया, मना उना के भेज दिया से जाइए सारी बातें आपकी मान ली <laughs> जाएगी। लेकिन गांधी जी जैसे ही लंदन में पहुंचे तो इरविन से उनकी बात नहीं बन पाती। किस मैटर पे बात नहीं पर बन पाती? तो वही सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के मैटर पे बात नहीं बन पाती है, अलग अलग लोगों को निर्वाचन का अधिकार देना अलग अलग समुदाय को। तो गांधी जी वहां से आते हैं वापस। जब गांधी जी जब वहां से जब वापस आते हैं तब तक भारत का वायसराय हो गया रहता, बदल गया रहता। मतलब इरविन जो गांधी जी के साथ जो प्रॉमिस किया था, तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को आप स्टॉप कर दो, आपकी जो भी मांगे सब मान ली जाएगी, इरविन बदल गया रहता, लॉर्ड इरविन, ठीक है। भारत का उस समय वायसराय बनता वेलिंगटन, ठीक है। जो वेलिंगटन से गांधी जी पहले की बातों को कहते थे भाई इरविन ने हमारे साथ ये प्रॉमिस किया था, तो वेलिंगटन सारे चीजों को मानने से कर देता इनकार। गांधी जी को आ जाता है गुस्सा और गांधी जी फिर दोबारा सिविल डिसोबीडियंस शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो इसी बात पे, ठीक है, ब्रिटिश गवर्नमेंट गांधी जी को अरेस्ट कर लेता है, ठीक है। और गांधी जी को अरेस्ट करके पुणे की यरवदा जेल में डाल देते हैं, ठीक है। तो दैट टाइम गांधी जी कहाँ थे 1932 में? तो गांधी जी थे पुणे की यरवदा जेल में, ठीक है। और उसी समय ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने घोषणा किया हम दलितों को भी देंगे, सांप्रदायिक अधिकार देंगे, ठीक है। गांधी जी काफी अधिक नाराज हुए, गुस्सा हुआ गांधी जी, ठीक है, फास्ट अनटू द डेथ, मतलब तब तक फास्ट करूंगा तब तक मेरी मृत्यु ना हो जाएगी, ठीक है। पुणे की यरवदा जेल में, ठीक है, उन्होंने अनशन मतलब प्रारंभ कर दी से भाई साहब इस चीज को बिल्कुल भी कथित तौर पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, तो हिंदू समाज से दलितों को अलग निर्वाचन का अधिकार दो, ठीक है। और यहाँ पे यरवदा जेल में गांधी जी ने अनशन प्रारंभ कर दी, ठीक है। कांग्रेस के नेता बहुत अधिक परेशान हो गए और इससे एक व्यक्ति बहुत ज्यादा खुश था, वो व्यक्ति थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। उनका मानना था अगर दलितों को अलग से अधिकार मिल रहा है तो अच्छा है, ठीक है। कांग्रेस के सारे नेता जो थे काफी अधिक परेशान हो गए, तो कांग्रेस के नेता ने किनके ऊपर प्रेशर बनाया, भीमराव अंबेडकर जी के प्रेशर बनाया से आप जाके गांधी से जाकर मिलिए, उनको समझाइए सो अनशन तोड़ दे और आप जो है सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व जो दिया गया दलितों को उससे आप पीछे हट जाइए, ठीक है। हालांकि गांधी जी और अंबेडकर जी के बीच में बनती नहीं थी, फिर भी गांधी जी से मिलने अंबेडकर जी गए। उन्होंने बोला से देखिए आपके मरने का जो पाप जो है सो मैं अपने सर पे नहीं लेना चाहता, सो आप क्या मांगते हैं बताइए, आपकी क्या मांगे, हम आपकी मांगे को मानेंगे। तो गांधी जी ने अंबेडकर को कहा से देखो ये सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात जो दलितों को जो दिया जा रहा है, जो रैमजे मैकडोनाल्ड ने घोषणा किया है, उसको तुम छोड़ दो और तुम इसके लिए तुम आरक्षण ले लो, ठीक है। तुम विधानसभा में भी, प्रांतीय विधानसभा में भी और केंद्रीय विधानसभा मतलब लोकसभा में आरक्षण ले लो, सीटों का आरक्षण ले लो, ठीक है, सीट तुम आरक्षित करवा लो, लेकिन तुम सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात न बने, ठीक है। तो दोनों के बीच में एक समझौता होता है। इस समझौता के हम लोग इतिहास में पूना पैक्ट के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? पूना पैक्ट के नाम से जानते हैं। 1932 में गांधी और अंबेडकर के बीच में समझौता होता है पूना के यरवदा जेल में। हालांकि गांधी जी उस समय जेल में होते हैं, तो गांधी जी के बिहाफ पे पंडित मदन मोहन मालवीय पूना पैक्ट पे साइन करते हैं, ठीक है। इसको याद रखिएगा, पूछा जाता है ये फैक्ट, ठीक है। गांधी जी और दलित नेताओं के बीच में मतलब क्या हुआ, समझौता होता है। दलित नेता का प्रतिनिधित्व कौन कर रहे थे, तो अंबेडकर जी कर रहे थे। गांधी जी के बिहाफ पे कौन थे, तो पंडित मदन मोहन मालवीय थे, ठीक है। दोनों के बीच में पूना पैक्ट होता है, ठीक है।
इसको पूना पैक्ट या फिर पूना समझौते के नाम से जाना जाता है। इसमें संयुक्त हिंदू निर्वाचन व्यवस्था को बनाए रखा गया, मतलब हिंदू का जो निर्वाचन व्यवस्था उसमें दलित अलग नहीं होगा। संयुक्त हिंदू निर्वाचन व्यवस्था दैट मीन्स दलित अलग नहीं होंगे, और दलितों के लिए क्या किया जाएगा, अलग से निर्वाचन की व्यवस्था करने की बजाय उनके लिए क्या किया जाएगा, अलग से सीट आरक्षित किए जाएंगे, ठीक है। तो ये सब प्रावधान किसमें था, तो ये सब के सब की बात करेंगे तो सारे के सारे प्रावधान की बात करेंगे तब पूना पैक्ट में था, ठीक है। अब आते हैं, देखेंगे इसमें क्या था। ये समाप्त हो गया आपका, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे 1935 का, ठीक है, ध्यान में रखेंगे 1935 का जो एक्ट है इसके बारे में भी हम लोग जरा समझते हैं, इस एक्ट में क्या था। तो ये आपका आखिरी है, इसको जरा बहुत अच्छे तरीके से समझना है, ठीक है। उन्नीस सौ उन्नीस वाला सबसे अच्छे तरीके से समझ में आ गया ना, कोई दिक्कत तो नहीं हुआ ना उन्नीस सौ उन्नीस वाला समझने में, ठीक है।
नहीं सर।
अब हम पढ़ेंगे 1935, ठीक है। ये आखिरी था। भारत शासन अधिनियम की बात करेंगे 1935। यह अधिनियम भारत में पूर्ण उत्तरदायी सरकार के गठन में एक मील का पत्थर साबित हुआ। यह एक लंबा और विस्तृत दस्तावेज था और प्रश्न यहाँ से पूछता है, इसमें 321 धाराएं और 10 अनुसूची थी, ठीक है। कितनी धाराएं थी, कितनी धाराएं थी, ठीक है,
सौ इक्कीस धाराएं।
ठीक है। तो ध्यान में कितनी धाराएं थी, तो 321 धाराएं थी, ठीक है, ध्यान में रखेंगे।
तीन सौ इक्कीस सर।
और इसमें अनुसूची की बात करेंगे तो कितनी अनुसूची थी, तो ध्यान में रखना है 10 अनुसूची थी, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है। तो 321 धाराएं थी, इसमें अनुसूची की बात करेंगे तो इसमें 10 अनुसूची हुआ करती थी। इसको भी आपको ध्यान में रखना है, पूछा जाता है एग्जाम में, कई बार एग्जाम में पूछा तो बताओ। ये अभी तक का सबसे लंबा था, अब इसलिए भी ये इंपॉर्टेंट है ना, सब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जब बनी तो 321 धाराएं और 10 अनुसूची में से लगभग 80 से 85% चीजों को हूबहू शामिल कर लिया गया या फिर थोड़ा बहुत परिवर्तन के साथ। तो 1935 के भारत शासन अधिनियम इसलिए भी जरूरी है क्योंकि हमारा संविधान का रूपरेखा कहीं ना कहीं यहीं से उठा के डाल दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे इसने अखिल भारतीय संघ की स्थापना की। क्या की, तो इसने अखिल भारतीय संघ की स्थापना की। अब अखिल भारतीय संघ की स्थापना इसमें क्या था, तो इसमें राज्य और, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, इसमें राज्य, पेन क्यों नहीं चल रहा है यार, क्या हो जाता है इसमें, तो इसमें अखिल भारतीय संघ की स्थापना की, इसमें राज्यों और रियासतों को एक इकाई की तरह माना गया, ठीक है। राज्य जो थे रियासत है, देखिए राज्य जो थे ब्रिटिश प्रांत के अधीन तो आते ही थे, या फिर रियासत की बात करेंगे तो रियासत में आप देखोगे वैसे थे जहां पे प्रत्यक्ष रूप से, ठीक है, आप देखेंगे तो वहां पे ब्रिटिश का शासन न होकर वहां पे राजाओं का शासन हुआ करता था। तो बोला कैसा अखिल भारतीय संघ बनाएंगे तो राज्य के अलावा जो भी देसी रियासत जो थे उनको भी संघ में शामिल करेंगे, लेकिन देसी रियासत को जबरदस्ती शामिल नहीं किया जाना था, अपने मर्जी के साथ मतलब, ठीक है, शामिल होना था। इसलिए आप देखोगे तो एक बटलर समिति बनी थी। अब बटलर समिति का उद्देश्य यही था कि ब्रिटिश साम्राज्य मतलब ब्रिटिश एम्पायर और देसी रियासत के बीच में संबंध को स्थापित करना, ठीक है। आई थिंक उन्नीस में एक समिति बनाई गई थी, इसका नाम था बटलर समिति, ठीक है। इस अधिनियम ने, ठीक है, केंद्र और इकाइयों के बीच तीन सूची बनाया, ठीक है। उन्नीस सौ उन्नीस वाला में कितने सूची थे? प्रांतीय सूची और केंद्रीय सूची, दो ही सूची थे, लेकिन यहाँ पे तीन सूची थे। समवर्ती सूची, तो समवर्ती सूची अभी भी है जो राज्य और केंद्र दोनों के लिए, उस समय यहाँ पे छत्तीस विषय थे, ठीक है। राज्य सूची की बात करें, राज्य सूची में चौवन विषय थे और संघ सूची में उस समय उनसठ विषय थे। तो संघ सूची पे केवल केंद्र कानून बना सकती थी, राज्य सूची पे मतलब केवल राज्य कानून बनाती थी, राज्य को कानून बनाने का अधिकार था, और समवर्ती सूची पे दोनों ही कानून बना सकते थे। तो तीन सूची अभी भी है, इसी में तीन सूची था, ठीक है। यहाँ पे शक्तियों का बंटवारा कर दिया गया, लेकिन अभी भी अवशिष्ट शक्ति किसके पास रहेगी? तो अवशिष्ट शक्तियां वायसराय को दी गई। अभी भी आप देखोगे अवशिष्ट शक्तियां किसके पास है? तो अवशिष्ट शक्तियां जो है केंद्र सरकार के पास है। आप बोलोगे सर अवशिष्ट शक्तियां क्या होती है? मान लो चौवन विषय यहाँ पे, उनसठ विषय यहाँ पे, छत्तीस विषय यहाँ पे, ठीक है। मान लो कोई ऐसा विषय है जो कि न तो राज्य सूची में है, न तो संघ सूची में है, न तो मतलब प्रांतीय क्या बोलते हैं समवर्ती सूची में है, तो कोई ऐसा विषय जो किसी भी सूची में नहीं है, तो अभी अगर कोई ऐसा विषय होगा ना तो उस पर केंद्र सरकार कानून बनाएगी, ठीक है। अगर किसी भी सूची में नहीं है उस पर कानून बनाने का अधिकार अभी केंद्र सरकार के, उसी को अपशिष्ट शक्तियां कहते हैं। और डेट टाइम ये शक्तियां किसके पास थी? तो उस समय ये शक्तियां वायसराय के पास हुआ करती थी, ठीक है। ये संघीय व्यवस्था कभी अस्तित्व में नहीं आई क्योंकि देसी रियासतों ने इसमें शामिल होने से मतलब इनकार कर दिया, मतलब अखिल भारतीय संघ कभी नहीं बन पाया। रीजन क्या था? देसी रियासत में शामिल होने से इनकार कर दिया। मैंने पहले ही बताया था सर, देसी रियासत को जबरदस्ती शामिल नहीं किया जा सकता था, ये आपको ध्यान में रखना है। मैंने क्या बताया था, उन्नीस सौ उन्नीस के एक में प्रांतों में द्वैत शासन लगी थी, लगी थी ना डायरेक्टली, और यहाँ पे 1935 के एक में प्रांतों में द्वैत शासन को समाप्त कर दिया गया और प्रांतीय स्वतंत्रता का शुभारंभ किया गया, मतलब प्रांतों को फ्री कर दिया, प्रांत जो थे अब स्वायत्त हो गए, ठीक है। और राज्यों को अपने दायरे में रहकर स्वायत्त तरीके से तीन पृथक क्षेत्रों में शासन का अधिकार दिया गया। इसके लिए अतिरिक्त अधिनियम ने राज्यों में उत्तरदायी सरकार की स्थापना की, यानी गवर्नर को राज्य विधान परिषदों के लिए उत्तरदायी मंत्रियों का सलाह पे काम करना आवश्यक कर दिया। अभी भी क्या है, अभी भी राज्य का गवर्नर जो है, तो यहाँ पे जो मिनिस्टर जो होते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं स्टेट में, उनके सलाह पे काम करते हैं। तो यहाँ पर भी उनको सलाह पे काम करने के लिए शुरू किया गया, ठीक है। ये व्यवस्था की बात करेंगे उन्नीस सौ सैंतीस में शुरू हुई थी और उन्नीस सौ उनचालीस में इसे समाप्त कर दिया गया। चुनाव भी हुआ था इसी दौरान, आप देखोगे उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस में चुनाव भी हुआ था राज्यों में। इसने केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली का प्रारंभ किया। राज्यों में द्वैत शासन प्रणाली का प्रारंभ उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में, राज्यों में द्वैत शासन प्रणाली का समाप्त की बात करेंगे उन्नीस सौ पैंतीस से उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में। केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली के आरंभ की बात करेंगे तो उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में किया गया था, केंद्र में, ठीक है। अब यहाँ पे क्या था, परिणामतः संघीय विषयों को हस्तांतरित और आरक्षित विषयों में विभक्त करना पड़ा। अब अभी तक आप किसमें देख रहे थे, उन्नीस सौ उन्नीस वाला में भी आप देख रहे थे ना, वहां पे जो प्रांतीय विषय जो थे उसको हस्तांतरित विषय और आरक्षित विषय में ट्रांसफर किया गया था ना उन्नीस सौ उन्नीस वाले में, तो वहां पे राज्यों के लेकर था। सेम कंडीशन लगाया गया उन्नीस सौ पैंतीस में केंद्र में, जहां पे जो संघीय सब्जेक्ट थे, संघीय फेडरल जो विषय जो थे, सब्जेक्ट जो थे, उनको हस्तांतरित और आरक्षित में रखा गया। हालांकि यह प्रावधान कभी लागू नहीं हो सका, ठीक है। अब देखेंगे इस समय ग्यारह राज्यों में से छह में द्विसदनीय व्यवस्था प्रारंभ की गई। बंगाल में, बंबई में, मद्रास में, बिहार में, संयुक्त प्रांत में और असम में द्विसदनीय व्यवस्था प्रारंभ की गई। द्विसदनीय व्यवस्था कहने का मतलब है विधान परिषद और विधानसभा। अब देखोगे अभी भी सभी राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था नहीं है। अब बोलोगे सर द्विसदनीय व्यवस्था क्या, तो राज्यों के दो हाउसेस होना। जैसे अभी बात करके बिहार में दो हाउस है, ठीक है, बिहार में विधानसभा भी है और बिहार में विधान परिषद भी है, लेकिन बंगाल में जाओ तो वहां पे केवल विधानसभा है, ठीक है। कहाँ कहाँ पे है? बिहार में है, उत्तर प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में है, तेलंगाना में है, अभी छह या सात राज्यों में भी है, पूरा राज्य का नाम मुझे नहीं याद है। आंध्र प्रदेश में है, तेलंगाना में है, बिहार में है, उत्तर प्रदेश में है, कहाँ है और झारखंड में है, महाराष्ट्र में है, ठीक है,
महाराष्ट्र महाराष्ट्र।
कर्नाटक में है सर और महाराष्ट्र में।
कर्नाटक में भी है, बिल्कुल कर्नाटक में है, महाराष्ट्र में, जो भी है छह सात राज्यों में भी है, ठीक है। लेकिन उस समय कितने राज्यों में?
छह राज्य सर।
हाँ, छह राज्यों में है, ठीक है।
छह राज्य में।
उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में कितने राज्यों में था?
अभी भी छह ही राज्य।
हाँ, उन्नीस सौ पैंतीस में भी छह राज्यों में था, ठीक है।
छह राज्य।
ग्यारह में से छह राज्यों में आप देखोगे तो दो सदन बनाई गई थी, विधान परिषद, विधान परिषद अपर हाउस होता था, अभी भी अपर हाउस है, उच्च सदन कहते हैं, ठीक है। एक होता विधानसभा, विधानसभा निम्न सदन कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने क्या बोला था, मैंने बोला था सर ध्यान में रखना, उन्नीस सौ नौ के एक्ट में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व को शुरुआत की गई, उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में बढ़ाया गया और उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में और बढ़ाया गया, ठीक है। आप बोलोगे सर उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में किसको किसको बढ़ाया गया, तो दलित जाति को लिए जितना विवाद हुआ था ना, यहाँ पे दलित जाति को दे दिया, महिला को दे दिया, मजदूर वर्ग को दे दिया। तो दलित जाति को, महिला को, मजदूर वर्ग को किस एक्ट में दिया, तो ध्यान में रखना किस एक्ट में दिया, तो उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में दिया, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। किस एक्ट में दिया, उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में दिया, इसको आप लोग भूलेंगे नहीं, बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन अगर पूछा जाएगा बता ईसाई को किसमें दिया, सिखों को किसमें दिया, एंग्लो इंडियन को किसमें दिया, यूरोपियन को किसमें दिया, तो उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में, ठीक है। मुसलमानों को किसमें दिया, तो उन्नीस सौ नौ के एक्ट में। तो उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में ये सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व को और बढ़ाया जाता, दलित को देते हैं, महिला को देते हैं और मजदूर वर्ग को देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक बहुत महत्वपूर्ण पद जो था उसको समाप्त कर दिया गया। आपको पता होना चाहिए अठारह सौ अंठावन के एक्ट में हमने बोला था से जो गवर्नर जो होते थे भारत के, उनको वायसराय पद का नाम दिया गया और भारत के प्रशासन को संभालने के लिए इंग्लैंड में एक राज्य सचिव की नियुक्ति की गई थी अठारह सौ अंठावन में। तो अठारह के द्वारा स्थापित जो भारत परिषद को समाप्त कर दिया गया और इंग्लैंड में भारत सचिव को सलाहकारों की टीम मिल गई, ठीक है। तो इंग्लैंड में भारत सचिव को सलाहकारों की टीम मिल गई और इनको भी एक तरह से पावर जो था 1935 में जाकर समाप्त हो जाता भारत सचिव के जो पद जो था, ठीक है। इसमें मताधिकार का विस्तार किया गया, लगभग दस प्रतिशत जनसंख्या को मत देने का अधिकार दिया। मतलब विस्तार करने के बाद भी मत देने का अधिकार केवल कितने परसेंट जनसंख्या को है, उस समय देश के आजादी आई थिंक तीस करोड़ के आसपास रही होगी अप्रॉक्स में, जिससे से मात्र दस प्रतिशत जनसंख्या को मत देने का अधिकार था, यह भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके अंतर्गत देश की मुद्रा और साख पर नियंत्रण के लिए भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई, ठीक है। 1935 के एक्ट में ही भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना करने की बात की गई थी, हालांकि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में होती है, ठीक है। कब होती है? उन्नीस सौ सैंतीस में होती है। ओसबर्न स्मिथ को भारतीय रिजर्व बैंक का पहला गवर्नर होने का गौरव प्राप्त है, ठीक है। तो उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में थी से एक रिजर्व बैंक बनाया जाएगा, लेकिन स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ सैंतीस में स्थापना होती है, ठीक है। इसको आपको ध्यान में रखना है, महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे इसने न केवल संघीय लोकसेवा आयोग की स्थापना की, बल्कि प्रांतीय सेवा आयोग और दो या दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग की भी स्थापना की, ठीक है। तो संघीय लोक सेवा आयोग की भी स्थापना होता है इसी समय, और एक एक तरह से देखोगे प्रांतीय लोक सेवा आयोग, जैसे अभी आप बीपीएससी का तैयारी करते हो, बीपीएससी क्या है? बीपीएससी भी तो प्रांतीय लोक सेवा आयोग है ना, है ना।
State commission.
अब मान लो कोई गरीब राज्य है, ठीक है, मान लो झारखंड कोई गरीब राज्य है, बोलेगा मेरे यहाँ तो हम बना नहीं सकते, दिक्कत है, तो बीपीएससी हो सकता है बिहार का भी परीक्षा ले ले, झारखंड का, हालांकि जेपीएससी है, मैं एक तरीका बता रहा हूँ। तो एक एक से अधिक राज्यों के मिला के, मतलब दो या दो या दो से अधिक राज्यों को मिला के एक आयोग भी हो सकता है, ठीक है। तो ये 1935 के एक्ट में ही था। हमने क्या बोला था, उन्नीस सौ पैंतीस के एक में एक रिजर्व बैंक बनाने की बात थी, रिजर्व बैंक की स्थापना होती है, लेकिन रिजर्व बैंक की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में होती है, ठीक है। उसी तरह आप देखोगे उन्नीस सौ सैंतीस में संघीय न्यायालय की भी स्थापना होती है, जिसको फेडरल कोर्ट कहते हैं, दिल्ली में होती है। आप बोलोगे सर उच्चतम न्यायालय संघीय न्यायालय अलग होता है, तो ध्यान में रखिए, कभी गलती मत कीजिएगा। अगर पूछे जाएगा किस एक्ट में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई, तो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट में जो था, जो कि सत्रह सौ चौहत्तर में कोलकाता में की गई थी, ठीक है। लेकिन अगर फेडरल कोर्ट पूछेगा, अगर संघीय न्यायालय पूछेगा, भले ही अभी हम इसको सुप्रीम कोर्ट कहते हैं दूसरी बात है, लेकिन 1935 के एक्ट में इसको संघीय न्यायालय कहा गया था और उन्नीस सौ सैंतीस में स्थापना होती है दिल्ली में। ये वही संघीय न्यायालय जिसको अभी हम लोग सुप्रीम कोर्ट कहते हैं, ठीक है। ध्यान में रखिए, अलग नहीं है, बस नाम अलग अलग है, इसलिए नाम में नहीं फंसना है। ध्यान में रखिए, सुप्रीम कोर्ट अगर पूछेगा तो उन्नीस सौ तिहत्तर के एक्ट में, अगर संघीय न्यायालय पे फेडरल कोर्ट अगर पूछेगा तो उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट में, ठीक है। ये सारी चीजें हो जाती है। अब भारत को आजाद भी करवा ही देते हैं, कि कल करवाया हाँ, एक एक तो 1935 तक ही हमें पढ़ना था, ठीक है।
आज ही करवा दीजिए।
और अब जो है सो आपको पढ़ना है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947, पढ़ा दो तो ये पढ़ाऊंगा तो क्वेश्चन कल होगा, ठीक है।
हाँ सर।
अगर आज पढ़ाऊंगा तो क्वेश्चन कल होगा, ठीक है। अब मैं कई बार कह रहा हूं आप लोग क्लास मिस नहीं करें, क्लास मिस होगा तो वीडियो जरूर देखिएगा, क्लास मिस करेंगे पीछे का कुछ नहीं समझ में आएगा और ये किताब फिर आपकी रिपीट नहीं होगी, ठीक है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ एक बार पढ़ के इसको अच्छे से समझ के समाप्त कर दीजिए, ठीक है। चलिए, तो अब 1935 का ये सारा कहानी समाप्त हो जाता है, तो बीच में कुछ चीजें आती है, जैसे क्रिप्स मिशन आता है 1942 में, ठीक है। उसके बाद आता है कैबिनेट मिशन आता है 1946 में, ठीक है। ये सारी चीजें जब आती हैं और फिर भी भारत का जब देखा जाता है नहीं, भारत का भी, भारत को आज़ादी देना ही पड़ेगा। ब्रिटिश सरकार शुरू में चाहती है भारत को डोमिनियन स्टेटस दे दे, जैसा कि क्रिप्स मिशन में कहा गया था, तो डोमिनियन स्टेटस का दर्जा देके भारत को मना लेते, लेकिन भारत के जो भी कांग्रेस के नेता थे, फिर भारतवासी थे, वो टोटल इंडिपेंडेंस को लेकर टिके हुए थे। तो इन सारे चीज़ों को देखते हुए कैबिनेट मिशन प्लान आता है और उसी के आधार पर आगे चल के नाइनटीन फोर्टी कैबिनेट मिशन के आधार पर एक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी बनती है, भारतीय संविधान सभा बनाने के लिए एक बॉडी बनाई जाती है और उसी के आधार पर भारत स्वतंत्रता अधिनियम 1947 पारित किया जाता है, ठीक है। इससे पहले आप देखोगे तो द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा होता है, 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होता है। ब्रिटेन एक सुपर पावर हुआ होता था, लेकिन युद्ध में इसकी सारा हवा निकल जाती है। अब इसके पास इतने भी पैसे नहीं थे, इतना भी मैन पावर नहीं था तो दुनिया के जितने भी देश, जितने भी उपनिवेश थे उन पे ये कंट्रोल कर रख सके, क्योंकि बहुत सारे उपनिवेश थे इसके। कहते हैं never sunset of British empire, मतलब ब्रिटिश एम्पायर के कभी भी सूरज अस्त नहीं होता, ठीक है। इतना बड़ा इसका एम्पायर हुआ करता था। तो भारत में भी अब लगा से भाई साहब ये, हालांकि ये उपनि ये जो उपनिवेशीकरण का जो इनका नीति जो था ब्रिटिश का, ये सोच रहे थे दुनिया का जितने भी उपनिवेश है सबको स्वतंत्र कर देते हैं। भारत जैसे जहां सबको अच्छा खासा मतलब सब कुछ मिल रहा था, रिसोर्सेस मिल रहे थे, इनको बना के रखे, लेकिन यहाँ पे इनको झुकना पड़ा। और वहाँ पे सबसे अच्छी चीजें होती है, लेबर पार्टी की सरकार आती है, और लेबर पार्टी की सरकार जो थोड़ा लिबरल सरकार थी, उदारवादी सरकार थी, इटली की गवर्नमेंट आती है। और इटली के गवर्नमेंट ने चुनाव से पहले घोषणा किया था, अगर मैं जीता, अगर हमारी सरकार बनती है तो जितने भी उपनिवेश है इंक्लूडिंग भारत, हम उनको स्वतंत्रता की घोषणा कर देंगे, ठीक है। लेकिन अगर इसी में अगर चर्चिल की सरकार बनती तो भारत को स्वतंत्रता मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन विंस्टन चर्चिल क्या था, एक ऐसा नेता जो तो युद्ध तो जीता लेकिन चुनाव हार गया, चर्चिल जीत नहीं पाता है, इटली की सरकार बनती है, इटली भारत को स्वतंत्रता देने के लिए तैयार हो जाता है। हालांकि चर्चिल की अगर सरकार बनती तो भारत को स्वतंत्रता हो सकता था, दस साल और देरी हो जाए, पांच साल और देरी हो जाए, लेकिन चर्चिल तो स्वतंत्रता देने के लिए तैयार नहीं था, ठीक है। हालांकि इटली जब घोषणा करता है तो चर्चिल उसका विरोध भी करता है, ठीक है, जो भी हो।
20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली ने घोषणा की कि 30 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में ब्रिटिश शासन समाप्त हो जाएगा, ठीक है। कब की घोषणा की गई? बोला गया 30 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में ब्रिटिश शासन क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा। अब इसके लिए, ठीक है, इसके बाद उत्तरदायी भारतीय हाथों में सौंप दी जाएगी। इस घोषणा पर मुस्लिम लीग ने आंदोलन किया और भारत के विभाजन की बात कही। बोला सो भाई साहब स्वतंत्रता तो दे रहे हो, ठीक है, अच्छी बात है, हम भी मांगते हैं, लेकिन हमें भी बांट को जाओ, हमको क्यों छोड़ रहे हैं, हमको भारत के साथ नहीं रहना है। क्या करना है, सब भारत को दो हिस्सा में बांटो, नहीं तो हम क्या करेंगे, विरोध करेंगे, ठीक है। इसीलिए एक प्लान पेश किया गया जिसको थ्री जून प्लान के नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार ने फिर स्पष्ट किया कि उन्नीस सौ छियालीस में गठित संविधान सभा द्वारा बनाया गया संविधान उन क्षेत्रों पर लागू नहीं होगा जो इसे स्वीकार नहीं करेंगे, ठीक है। तो नाइनटीन फोर्टी सिक्स में कैबिनेट मिशन प्लान आया था ना, इसी के आधार पर संविधान सभा बनी थी, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी जो थी, संविधान बनाया गया और बोला गया भाई साहब उन्नीस सौ छियालीस में जो गठित जो संविधान सभा जो थी वो संविधान जो बनाएगी तो उन क्षेत्रों पर लागू नहीं होगी जो इसे स्वीकार नहीं करते हैं, ठीक है, ध्यान में रखना है, समझ गए। मतलब जो भारत में शामिल होना चाहेंगे भारतीय संघ में, उन्हीं पे भारतीय संविधान लागू होगा। मतलब इसने प्रांतों के हाथ में बॉल दे दिया तो तुमको अगर संघ में शामिल होना है तो हो, नहीं होना है तो नहीं हो, ठीक है। उसी दिन तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने विभाजन की घोषणा पेश की, ठीक है। तो तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को विभाजन की घोषणा पेश की गई थी कि भाई भारत और पाकिस्तान दो डोमिनियन बनेंगे, दोनों अलग अलग देश बनेगा, दोनों दोनों अलग स्टेट बन जाएगा। तो घोषणा तीन जून को की गई, तो विभाजन की घोषणा तीन जून को की गई थी, इसलिए इस विभाजन की घोषणा को कई नामों से जानते हैं। कभी कभी दे जाएगा थ्री जून प्लान क्या था, माउंटबेटन योजना क्या था, ठीक है, भारत विभाजन भी देता है या फिर एक देता है डिकी बर्ड, ठीक है, डिकी बर्ड के नाम से लॉर्ड माउंटबेटन को जाना जाता है, डिक्की बर्ड, ठीक है, इसलिए इसको डिक्की बर्ड योजना भी कहते हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। थ्री जून प्लान, डिकी बर्ड योजना, माउंटबेटन योजना, सबके सब जो था भारत विभाजन से ही संबंधित था। इसको माउंटबेटन योजना भी कहा गया। इस योजना को कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने स्वीकार कर लिया तो चलो आप कोई रास्ता नहीं है तो भारत और पाकिस्तान दो अलग देश बन जाए वही ठीक है। इस प्रकार भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस बनकर तैयार हुआ और इसे लागू किया गया। इस अधिनियम में विशेषता क्या थी? तो इसमें भारत में ब्रिटिश राज समाप्त करके पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसे स्वतंत्र और संप्रभु राष्ट्र घोषित कर दिया। स्वतंत्र भी है, संप्रभु भी। यहाँ पे एक चीज स्पष्ट करना चाहूंगा, अगर एग्जामिनर चाहे तो इसे गलत कर सकता है। भारत पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भले ही आजाद हो गया लेकिन संप्रभु नहीं था।
अब बोलोगे सर संप्रभु कैसे नहीं था? अभी तक हम लोग आजाद तो हो गए थे पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, लेकिन हम लोग संप्रभु नहीं थे। संप्रभु हम लोग 1950 में जाके बनते, 26 जनवरी 1950 को। अभी हम लोग डोमिनियन के तौर पे काम कर रहे थे, ठीक है। इसने भारत के विभाजन करके दो स्वतंत्र डोमिनियन बनाए गए, ठीक है। डोमिनियन थे लेकिन स्वतंत्र थे। संप्रभु राष्ट्र भारत और पाकिस्तान का सृजन किया गया, जिन्हें ब्रिटिश राष्ट्रमंडल से अलग होने की स्वतंत्रता थी, इसलिए संप्रभु कहते हैं क्योंकि मतलब ब्रिटिश राष्ट्रमंडल से अलग हो सकता था, अपने शर्तों पे शामिल हुआ था, जब मन करता तब अलग ही हो सकता था, ठीक है। ब्रिटिश ब्रिटिश राष्ट्रमंडल क्या था? तो जिसपे ब्रिटिश ने कभी कभी परोक्ष या अपरोक्ष रूप से शासन किया था, उपनिवेश के तौर पे उनका एक समूह था जिसको राष्ट्रमंडल कहते थे, ठीक है। इसने वायसराय के पद को समाप्त कर दिया, उसके स्थान पर दो डोमिनियन राज्यों में गवर्नर जनरल का पद का सृजन किया गया, ठीक है। और दोनों राज्यों को जो गवर्नर जनरल का पद जो था, तो एक में कौन बना, तो एक में बना लॉर्ड माउंटबेटन बना भारत के गवर्नर जनरल, और पाकिस्तान का गवर्नर जनरल जिन्ना बना था, ठीक है। पॉइंट टू मिनट, पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री जिन्ना नहीं है, जिन्ना गवर्नर जनरल थे, प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान बने थे, ठीक है। जिसकी नियुक्ति नवराष्ट्रीय कैबिनेट की सिफारिश पर ब्रिटेन के ताज को करनी थी। इस पर ब्रिटेन की सरकार का कोई नियंत्रण नहीं होता था, ठीक है। नियुक्ति ताज के द्वारा तो की गई थी, लेकिन सरकार का कोई नियंत्रण नहीं था। इसने दोनों डोमिनियन राज्यों को संविधान राज्यों को अपने देशों में संविधान बनाने और उसके लिए किसी भी देश के संविधान को अपनाने की शक्ति दी गई। सभाओं को यह भी शक्ति दी गई कि किसी भी ब्रिटिश कानून को समाप्त करने के लिए कानून बना सकती है और यहाँ तक कि उन्हें स्वतंत्रता अधिनियम को भी निरस्त करने का अधिकार दिया गया। उनको बोला गया अगर आपको लगता है तो कोई ब्रिटिश कानून पहले से बना हुआ है, आप उसको चाहो तो समाप्त कर दो। भारत को भी बोला गया, पाकिस्तान को भी बोला गया, अगर आपको लगता है 1947 को भारत स्वतंत्रता अधिनियम जो है इसको भी आपको समाप्त करना है तो इसको भी आप समाप्त कर दो। मतलब टोटल पावर जो आपके हाथ से, आपको कौन सा कानून को रखना है, कौन सा कानून को हटाना है, ये आपकी जिम्मेदारी है, आप देख लो, ठीक है। आप देखेंगे इसने दोनों डोमिनियन राज्य, डोमिनियन अभी हम कह रहे हैं, ठीक है, डोमिनियन अलग होता है, स्वतंत्र अलग होता है, ठीक है। हम इसीलिए मैंने बोला अभी तक हम लोग स्वतंत्र डोमिनियन थे, पूरी तरह के स्वतंत्र नहीं हुए थे, स्वतंत्र हम लोग बाद में होते, ठीक है। इसने दोनों डोमिनियन राज्यों को संविधान सभाओं को शक्ति प्रदान की कि नए संविधान के निर्माण में क्रियान्वित होने तक अपने अपने संबंधित क्षेत्रों के लिए विधानसभा बना सकती है, ठीक है। अभी तक जो आप देखोगे भारत का संविधान तो बनकर 1950 में तैयार हुआ, तो भारत का भारत चल कैसे रहा था, किस कानून से चल रहा था, तो वही 1935 का जो भारत शासन अधिनियम था इसी के आधार पर चल रहा था। भारत भी पाकिस्तान भी, पाकिस्तान तो लगभग आजादी के उन्नीस सौ पचपन छप्पन तक चला रहा था 1935 एक्ट के अनुसार, क्योंकि उसका संविधान तो बहुत बाद में बनकर तैयार होता है। अब पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ब्रिटिश संसद में पारित हुआ कोई भी अधिनियम दोनों डोमिनियन पर तब तक लागू नहीं होगा जब तक वो दोनों ऐसा चाहेंगे नहीं, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। तब तक दोनों डोमिनियन इस कानून को मानने के लिए कानून न बना ले तब तक लागू नहीं होगा। इस कानून ने ब्रिटेन में भारत सचिव का पद को समाप्त कर दिया गया। इसकी सभी शक्तियां राष्ट्रमंडल मामलों के राज्य सचिव को हस्तांतरित कर दी गई, ठीक है। इसने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता की समाप्ति की घोषणा की गई, ठीक है। जो भारतीय रियासत जो थे तो ब्रिटेन का कोई भी संप्रभुता नहीं। इसके साथ ही आदिवासी क्षेत्र समझौता संबंधों पर भी ब्रिटिश हस्तक्षेप जो था वह समाप्त हो गया। भारतीय रियासतों, ये ये बहुत ही विवादित चीज था। भारतीय रियासतों को एक पावर दिया गया, उसको ये स्वतंत्रता दी गई कि वह चाहे तो भारत डोमिनियन या फिर चाहे तो पाकिस्तान डोमिनियन के साथ मिल सकती या फिर स्वतंत्र भी रह सकती है। तो बताइए, आपको बोलेगा पाकिस्तान में मिल जाओ, आपको बोलेगा या फिर भारत मिल जाओ, या फिर आपको बोलेगा आप एक स्वतंत्र देश बन के रहो, तब क्या चाहोगे? आप भी तो चाहोगे सर भाई साहब स्वतंत्र देश बन के रहे, तो सब तो मिल जाता है। लेकिन कुछ ऐसे ऐसे कुछ रियासत जो थे वो चाहते थे स्वतंत्र बन के रखे, जैसे कि से जूनागढ़ हो गया, जैसा कि हैदराबाद हो गया, ये सब चाहते थे स्वतंत्र बन के रहे, ठीक है। हालांकि बाद में सबको मिलाया गया, ठीक है। इस अधिनियम ने नया संविधान बनने तक प्रत्येक डोमिनियन में शासन संचालित करने में भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत उनकी प्रांतीय सभाओं में सरकार चलाने की व्यवस्था की। हालांकि दोनों डोमिनियन राज्यों के इस कानून में सुधार करने का अधिकार था। मतलब 90 जब तक भारत का संविधान न बन जाता, जब तक पाकिस्तान का संविधान नहीं बन जाता, तब तक भारत शासन भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत उसकी प्रांतीय सभाओं में, ठीक है, सरकार चलाने की व्यवस्था की गई, ठीक है। हालांकि यह भी कहा गया अगर आपको लगता है 1935 के एक्ट में किसी प्रकार की बदलाव की सकता है तो आप कर सकते हैं, यू आर फ्री, ठीक है, लेकिन फिलहाल इसी पे चला लो अपने देश का संविधान। इसने ब्रिटिश शासक को विधेयकों पर मताधिकार उन्हें स्वीकृत करने के अधिकार से वंचित कर दिया, लेकिन ब्रिटिश शासक के नाम पर गवर्नर जनरल को किसी भी विधेयक को स्वीकार करने का अधिकार प्राप्त था, ठीक है। इसके अंतर्गत भारत के गवर्नर जनरल एवं प्रांतीय गवर्नरों के राज, प्रांतीय गवर्नरों को राज्यों को संवैधानिक प्रमुख नियुक्त किया गया, ठीक है। अब भारत का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राष्ट्रपति है। या फिर राज्यों का संवैधानिक प्रमुख कौन है? तो गवर्नर है, ठीक है। तो उस समय भी, हाँ, गवर्नर या फिर राज्यपाल के लिए, उस समय भी जो भारत के गवर्नर जनरल को प्रांतीय गवर्नर को राज्यों का संवैधानिक प्रमुख नियुक्त किया गया, ठीक है।
राज्यपाल।
ध्यान, मुख्यमंत्री संवैधानिक प्रमुख नहीं होते, मुख्यमंत्री सरकार के प्रमुख होते हैं, राज्य के प्रमुख या फिर संवैधानिक प्रमुख गवर्नर जनरल सॉरी गवर्नर होते हैं, राज्यपाल। इन्हें सभी मामलों पर राज्य मंत्री परिषद के परामर्श पर कार्य करना होता था। आप संवैधानिक प्रमुख है तो ऐसा नहीं कि अपने मनमानी करेंगे, किसके आधार पर काम करेंगे? राज्यों के मंत्री परिषद के परामर्श पे काम करेंगे। अभी भी राज्यपाल कार्य करते हैं तो मंत्री परिषद के परामर्श पे ही काम करते हैं, या फिर राष्ट्रपति अभी भी काम करते हैं तो मंत्री परिषद की परामर्श पे ही काम करते हैं, ठीक है।
इसने शाही उपाधि से भारत के सम्राट पद को मतलब क्या कर दिया, समाप्त कर दिया, ठीक है। इसने भारत में राज्य सचिव तथा सिविल सेवा में नियुक्तियां करने और पदों पर आरक्षण करने की प्रणाली समाप्त कर दी। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पूर्व के सिविल सेवा कर्मचारी को वही सुविधाएं मिलती थी जो उन्हें पहले से प्राप्त था, ठीक है। अब वो ऐसा नहीं, सिविल सर्विस के जो अधिकारी जो थे, सिविल सेवा के जो अधिकारी जो थे, तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व के सिविल सेवा कर्मचारी को वही सुविधाएं मिलती रही जो उन्हें पहले से प्राप्त था, न तो उनको घटाया गया न तो बढ़ाया गया। दूसरी बात, सिविल सेवा के जो अधिकारी थे तो उनको दोनों चीजें कही गई, आप चाहो तो पाकिस्तान में शामिल रह चले जाओ या फिर आप चाहो तो भारत के साथ भी रह सकते हो, उनको कहा गया, ठीक है। मतलब वैसे सारे पे ये बातें लागू नहीं होती थी, मतलब उन क्षेत्रों पे बातें लागू होती, जैसे मान लीजिए पंजाब, तो भाई पंजाब दो पंजाब था, एक पाकिस्तान में भी पंजाब गया, एक भारत में भी पंजाब गया। तो पंजाब के जो सिविल सेवा का अधिकारी थे उनको बोला गया तो आप तो भारत में शामिल हो जाओ या फिर आप पाकिस्तान में चले जाओ, ठीक है। किधर वाले पंजाब में जाना चाहते हो आप लोग देख लो। तो सिविल सेवा का अधिकारी, क्योंकि उस समय जैसी स्थिति थी उस समय सिविल सेवा बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती थी, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अब चौदह से पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि को भारत में ब्रिटिश शासन का अंत हो गया। समस्त शक्तियां दो नए डोमिनियन भारत और पाकिस्तान को हस्तांतरित कर दी गई। लॉर्ड माउंटबेटन नए डोमिनियन भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने। उन्होंने जवाहरलाल नेहरू के भारत के पहले प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाई। उन्नीस सौ छियालीस में बनी संविधान सभा को स्वतंत्र भारतीय डोमिनियन की संसद के रूप में स्वीकार कर लिया गया, ठीक है। अब 1946 में जो संविधान सभा जो बनी थी, तो संविधान सभा दो काम करती थी, एक भारत के संसद के तौर पर भी काम करती थी और संविधान सभा के तौर पर भी काम करती थी, ठीक है, दोनों काम कर रही थी। अब बोलोगे सर ये कैसे चल रहा था? जब संविधान सभा तो भारत के अंतरिम संसद के तौर पर काम करती थी तो इसका अध्यक्ष चेंज हो जाता था, इसका अध्यक्ष बन जाते थे जीबी मावलंकर साहब, ठीक है। और जब संविध जब यही संविधान सभा जब संविधान बनाने का काम करती थी तो फिर इसका अध्यक्ष चेंज हो जाता है, राजेंद्र बाबू बन जाते थे। ये सब बात आपको कोई नहीं बताएगा, ठीक है, किताब में भी नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। फिर चेंज हो जाता था। तब ये 1946 में जो संविधान सभा जो बना था वो अंतरिम संसद के तौर पर भी काम कर रही थी और संविधान बनाने वाली सभा के तौर पर भी काम कर रही थी। हालांकि जब इसका बैठक होता था ना संसद के, तो जीबी मावलंकर साहब इसके अध्यक्ष बन जाते थे, जो कि लोकसभा के पहले अध्यक्ष हैं। और संविधान सभा का जब बैठक होता था इसके अध्यक्ष कौन बन जाते थे? राजेंद्र प्रसाद बन जाते हैं, ठीक है, जो कि संविधान सभा के अध्यक्ष भी थे, ठीक है, ध्यान में रखना है। चैप्टर ही समाप्त हो गया नहीं तो चलिए, आप कुछ नहीं है इसमें, आप थोड़ा सा देख लीजिए। अब मैंने शुरू में ही बोला था दो दो मंत्री बना था, दो दो मंत्री परिषद था ना, एक 1946 में जो अंतरिम बना था और एक जो था आपका 1947 वाला। तो अंतरिम वाला में देख लीजिए 1946 में जो सरकार बना था जिसमें मुस्लिम लीग शुरू में शामिल नहीं होती लेकिन बाद में शामिल होती है, इसमें चौदह सदस्य थे, नौ जो थे कांग्रेस थे, पांच से जो थे मुस्लिम लीग से थे, ठीक है। नौ प्लस पांच था, ध्यान में रखिएगा। जवाहरलाल नेहरू जी के पास कौन सा पद था? तो जवाहरलाल नेहरू जी के पास की बात करेंगे तो परिषद के उपाध्यक्ष थे, राष्ट्रमंडल संबंध एवं विदेशी मामले जो थे ये संभाल रहे थे, ठीक है।
पटेल साहब के पास कौन था? तो गृह और सूचना प्रसारण था। राजेंद्र बाबू खाद्य एवं कृषि थे। जॉन मथाई उद्योग एवं नागरिक आपूर्ति थे, पूछा जाता है कभी कभी। जगजीवन राम बिहार से थे, श्रम दिया गया था। सरदार बलदेव सिंह के पास रक्षा था। सी एच भाभा के पास कार्य खनन एवं ऊर्जा था। लियाकत अली, ठीक है, लियाकत अली मुस्लिम लीग से थे, वित्त दिया गया था। अब्दुल रब निस्तार की बात करेंगे, डाक एवं वायु था। आसफ अली, ठीक है, रेलवे एवं परिवहन था, मुस्लिम है लेकिन मुस्लिम लीग से नहीं थे, कांग्रेस के थे। सी राजगोपालाचारी शिक्षा एवं कला थे। आई आई चुंदरीगर वाणिज्य थे, मुस्लिम लीग से थे। गजनफर अली खान की बात करेंगे, स्वास्थ्य मिला था। जोगेंद्र नाथ मंडल भले ही हिंदू है लेकिन ये मुस्लिम लीग से थे, ठीक है, तो ध्यान रखिए आसिफ अली मुस्लिम होने के बाद भी कांग्रेस से थे और जोगेंद्र नाथ मंडल हिंदू होने के बावजूद भी मुस्लिम लीग से थे, ठीक है, इसे इंपॉर्टेंट बात है, बता रहा हूँ, इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक है। ये अंतरिम सरकार में चौदह सदस्य थे, जिसमें से नौ कांग्रेस से, पांच की बात करेंगे मुस्लिम लीग से। शुरू में मुस्लिम लीग ने सरकार में शामिल होने से इनकार किया था, लेकिन बाद में मुस्लिम लीग सरकार में शामिल हो गई थी, ठीक है। अंतिम सरकार के सदस्य वायसराय की कार्यकारी परिषद के सदस्य थे, ठीक है। वायसराय का परिषद का प्रमुख बना रहा, लेकिन जवाहरलाल नेहरू को परिषद का उपाध्यक्ष बनाया गया। अब स्वतंत्र भारत के मंत्रिमंडल, इसमें केवल कांग्रेस के सदस्य होंगे, इसमें कोई मुस्लिम लीग नहीं आएगा। नेहरू जी के पास को, कौन सा पद था? तो नेहरू जी प्रधानमंत्री थे, राष्ट्रमंडल में विदेशी मामले वैज्ञानिक शोध के भी थे। अगर पूछेगा देश का प्रथम विदेश मंत्री का नाम बताओ, तो देश का प्रथम विदेश मंत्री जवाहरलाल नेहरू ही है, क्योंकि विदेश मंत्रालय इन्होंने अपने अधीन रखी थी। सरदार वल्लभ भाई पटेल गृह सूचना प्रसारण एवं राज्यों के मामले थे। राजेंद्र बाबू के पास खाद्य एवं कृषि था, उस समय भी सेम था, आगे चल के राष्ट्रपति बना दिए जाते हैं उन्नीस सौ पचास में। मौलाना अबुल कलाम आजाद देश के पहले शिक्षा मंत्री, जॉन मथाई रेलवे और परिवहन मंत्री, आर के शनमुखम चेट्टी की बात करें देश के पहले वित्त मंत्री, ठीक है। अंबेडकर साहब कौन थे? विधि मंत्री बने थे। जगजीवन राम की बात करेंगे श्रम, उस समय अभी भी श्रम, ठीक है। बलदेव सिंह रक्षा अभी भी बनाए गए। राजकुमारी अमृत कौर, ठीक है, चौदह सदस्यों में से एकमात्र महिला थी राजकुमारी अमृत कौर, ठीक है, जिनको स्वास्थ्य मंत्री मिला था। और जब तक जीवित थी ना तब तक ये स्वास्थ्य मंत्री ही रहे, ठीक है, मंत्रालय कभी इनका चेंज नहीं हुआ। एच जी भाभा के पास वाणिज्य था। रफी अहमद किदवई के पास संचार था। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो थे उद्योग में आपूर्ति थे, ठीक है, कांग्रेस से तो नहीं थे, लेकिन अंतिम जब मंत्रिमंडल बनी नाइनटीन फोर्टी सेवन में, तो भले ही अभी के जो सरकारें जो बनती है तो उसमें ध्यान में रखा जाता है जो पार्टी के लोग होते हैं उन्हीं को सरकार के तौर पे मंत्रिमंडल में शामिल किया जाता है, लेकिन उस समय ऐसा नहीं था। जैसे किसी अंबेडकर जी का कांग्रेस से कोई संबंध नहीं था, ये भारतीय जनसंघ के नेता थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, लेकिन फिर भी इनको मंत्रिमंडल में शामिल किया गया था, ठीक है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी एक ऐसे मंत्री बने जो कि नेहरू कैबिनेट से सबसे पहले इस्तीफा इन्होंने दे दिया था, ठीक है। कश्मीर वाले मुद्दे को लेकर इन्होंने नेहरू कैबिनेट से इस्तीफा देने वाले पहले व्यक्ति थे, ठीक है। नरहरि विष्णु गाडगिल के पास कार्य खनन एवं ऊर्जा था, ठीक है। तो ये आप याद कर लेना, ठीक है, पूछता है कभी कभी, इसमें से पूछेगा क्या पूछ देगा सब बताओ इनमें से कौन सा व्यक्ति, चार को ऑप्शन दे देगा, बोले कौन सा व्यक्ति का वही पद 1946 में था और वही पद 1947 में था, मतलब उनका मंत्रालय नहीं बदला। ऐसा प्रश्न कई बार मैंने देखा है, पूछा गया, तो आप इसको ध्यान में रखना है, ठीक है। बाकी ये चैप्टर जो था आज आपका क्या हो गया, समाप्त हो गया। तीन क्लास लगे, एक चैप्टर समाप्त हो गया। नेक्स्ट क्लासेस में मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का निर्माण मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा, ठीक है। बाकी इस कल की क्लासेस में, ठीक है, केवल इसका ऑब्जेक्टिव सेशन होगा और आप लोगों को मैं ऑब्जेक्टिव के द्वारा सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर दूंगा। वैसे आई थिंक सारा बन जाना चाहिए, जितना अच्छा से मैंने आपको इन सारी चीजों को पढ़ाया, आपको किसी प्रकार की दिक्कत।